हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास एट के मैथ्स में चैप्टर नाइन बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ, ये जो चैप्टर है आपका बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ, इस चैप्टर से आप लोग क्लास सेवन में भी परिचित हो चुके हैं। क्लास सेवन में भी इसके बारे में पढ़ाया गया कि बीजीय व्यंजक क्या है और सर्वसमिका क्या है, क्लास सेवन में भी पढ़ाया गया है। फिर से एक बार इसको हम लोग देखते हैं कि बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएं, ये जो चैप्टर है तो सबसे पहले आप व्यंजक के, बीजीय व्यंजक के बारे में जानेंगे इसमें। उसके बाद से बीजीय व्यंजक के जो पद होते हैं, गुणनखंड होते हैं, गुणांक होते हैं, उनके बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, अगर ये लिखा है x प्लस फाइव, क्या लिखा है? X प्लस फाइव, यानी कि x प्लस फाइव, ये जो आप रूप देख रहे हैं, ये जो आप फॉर्म देख रहे हैं, ये रूप आपका बीजीय व्यंजक कहलाता है। क्या कहलाता है? बीजीय व्यंजक कहलाता है। इसको चर कहा जाता है और इसको अचर कहा जाता है। Class five, class, sorry, class seven में आप लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं कि चर और अचर। ठीक है, आप गिनती की जो संख्या देखते हैं वो सब क्या होते हैं? अचर होते हैं। जो अल्फाबेट देखते हैं वो क्या होते हैं? आपके चर होते हैं। ठीक है, बीजीय व्यंजक और x प्लस फाइव क्या है? ये बीजीय व्यंजक, यानी कि जब भी बीजीय व्यंजक का रूप जो है निर्मित होगा यानी कि बनेगा तो वो चर और अचर के मिलने से ही बनेगा। अगर हम सिंपल में यहाँ हम लिख दिए थ्री वाई, तो ये थ्री वाई भी क्या है? बीजीय व्यंजक है। क्या है? बीजीय व्यंजक है, क्योंकि थ्री से मल्टीप्लाई किया गया है वाई को। ठीक है, यानी थ्री इंटू वाई, यानी थ्री वाई हम इसको लिख सकते हैं। तो ये क्या है? बीजीय व्यंजक है। क्या है? बीजीय व्यंजक है, यानी कि बीजीय व्यंजक का जो रूप होता है वो चर और अचर के मिलने से बीजीय व्यंजक का रूप बनता है। ठीक है, अब बीजीय व्यंजक में पद, गुणनखंड एवं गुणांक, जैसे कि हम यहां पर लिखे थे x प्लस वाई, ये पद जो है अगर इसको बांटा जाए तो इस पद को हम देखेंगे कि कितने पद से मिलकर यह बना है, तो एक पद और ये दो पद, यानी दो पदों से मिलकर ये बना है x प्लस फाइव, यानी ये बीजीय व्यंजक, बीजीय व्यंजक जो बना है वह कितने पदों से मिलकर बना है? दो पदों से मिलकर बना है। ठीक है, अब यहाँ पे इसका गुणनखंड अगर किया जाएगा तो x अपना अलग है, फाइव अपना अलग है, इसमें एक से गुणा किया जा सकता है, इसमें भी एक से गुणा किया जा सकता है, यानी कि ये अलग अलग पद हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? अलग अलग पद हो जाएंगे। जैसे कि एक और मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर लिख दिया seven x plus five three y minus one, मान लीजिए ऐसा दिया है, इसका गुणनखंड कहा जाए तो सेवन एक्स, ये एक, ये एक पद में हो गया पहला पद का गुणनखंड, दूसरा में थ्री वाई, ये हो गया दूसरे पद का गुणनखंड, और तीसरा आपका हो जाएगा वन। ठीक है, ऐसे इसको हम लोग अलग अलग लिखते हैं, गुणनखंड किया गया है इसका। ठीक है, अब आपका है कि गुणनखंड के बाद गुणांक, तो जैसे यहाँ पर हम लिखे हैं seven x plus three y, तो इसमें अगर पूछे कि एक्स का गुणांक क्या है, सेवन, वाई का गुणांक क्या है, थ्री, अगर ऐसे लिखा रहे, ठीक है, इसमें पूछे कि एक्स का गुणांक क्या है, तो एक्स का गुणांक क्या है, वन है, एक्स का गुणांक क्या है, वन है, जेड का गुणांक क्या है, नाइन है। ठीक है, ये गुणांक कहलाता है। ठीक है, हाँ, अगर ऐसे दिया हो, एक चीज और हम लोग देखते हैं कि y का गुणांक क्या है, तो y का गुणांक x है, क्योंकि x से इसमें क्या हो रहा है, गुणा हो रहा है। X का गुणांक क्या है, तो वन है, क्योंकि इसमें वन, और y का गुणांक यहाँ पर x हो जाएगा। ठीक है, गुणांक के बाद आता है कि पद में आते हैं, एक प-, पद यानी कि जो बीजीय व्यंजक होता है उसके कितने पद होते हैं, तो एक पदी होता है, द्विपदी होता है, और दो पद से जब आधा अलग ज़्यादा हो जाता है, तीन पद वाले व्यंजक को हम लोग क्या कहते हैं, त्रिपदी कहते हैं। और उसके बाद से कह रहा है कि व्यापकता एक अथवा अधिक पदों वाला व्यंजक जिसके गुणांक शून्येतर हो और जिसके चरों के घात ऋणेतर हो, बहुपद कहलाता है। अब देखिए बहुपद और एक पद, द्विपद और त्रिपद में, जैसे कि हम यहाँ पर लिख दिए फोर एक्स क्यूब, ये आपका क्या है, एक पद ही है। थ्री एक्स वाई, ये देखिए थ्री एक्स वाई कॉमा देखें, ये क्या है, एक पद है। माइनस सेवन जेड, ये क्या है, एक पद है। ठीक है, द्विपद में आते हैं ए प्लस बी, ये क्या हो गया, द्विपद हो गया। देखिएगा four L plus five M F, ये क्या हो गया आपका, द्विपद हो गया। ठीक है, तो एक पद और द्विपद देख लिए। अब मान लीजिए आपका त्रिपद देखना है, तो x plus y plus z, ये क्या हो गया आपका, त्रिपद हो गया। ठीक है, तो ये तीन पद में हुआ। लेकिन ये जो एक पदी, द्विपदी, त्रिपद देख रहे हैं, इन सबको हम बहुपद भी कहते हैं। क्या कहते हैं, बहुपद भी कहते हैं। ये आपको आगे क्लासेज में मिलेगा बहुपद के बारे में, लेकिन यहाँ पर सिंपल में हम यही समझना है कि फोर एक्स क्यूब Three x y minus seven z, ये एक पदी है। ये कैसा बीजीय व्यंजक है? एक पदी बीजीय व्यंजक है। A plus b four l plus five m कैसा है? एक दो, ये द्विपदी है। Four l plus five m एक दो, ये द्विपदी है। X plus y plus z, ये कैसा है? त्रिपदी बहुपद है, ठीक है। अब इसके आगे अगर इसे भी ऐसे लिखा रहा है four plus x plus y plus z, एक दो तीन चार, तो इसको हम चतुर्पद नहीं कर सकते हैं। ये आपका आ जाएगा बहुपद में। किसमें आ जाएगा? बहुपद में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आपका लिखा हो थ्री एक्स वाई, यहीं पर लिखे हैं, इस चीज़ को हम लिखे ना थ्री एक्स वाई, हम सबसे पहले यही आपको बताएँ कि चाहे वो एक पदी हो, द्विपदी हो, त्रिपद हो, इन सबको हम लोग बहुपद कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुपद कहते हैं, ठीक है। आप इसको बोल सकते हैं फोर एक्स क्यूब क्या है? बहुपद है। थ्री एक्स वाई क्या है? बहुपद है। ए प्लस बी क्या है? बहुपद है। लेकिन अगर इनको कहा जाए कि कौन एक पदी है, कौन द्विपदी है, कौन त्रिपदी है, तो आपको कहना होगा कि फोर एक्स क्यूब एक पदी है, थ्री एक्स वाई एक पदी है, ए प्लस बी द्विपदी है, और x plus y plus z ये क्या है? त्रिपदी है, ठीक है। ये आपको पदों की, पदों को संख्या को बांटा गया। उसके बाद से नेक्स्ट है आपका कि समान और असमान। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका? समान और असमान पद। तो जैसा कि यहां पर हम लिख रहे हैं कि seven x fourteen x minus thirteen x five x square seven y, देखिएगा ध्यान से, seven x y minus nine y square minus nine x square minus five y x. अगर ऐसा दिया हो, इसमें बोलेंगे समान पद कौन कौन से हैं, तो देखिए ये क्या है, समान पद में आएगा, ठीक है। एक और आपका है यहां पर भी, ये समान पद में आएगा। कैसे समान पद में आएगा? सेवन के साथ किसका गुणा हुआ है? एक्स का। फोर्टीन के साथ किसका गुणा हुआ है? एक्स का। थर्टीन के साथ किसका गुणा हुआ है? साइन नहीं देखना है, माइनस प्लस नहीं देखना है, आपको देखना है कि जो पद दिए हुए हैं वो सेम है कि नहीं है। नंबर भी नहीं देखना है, ये आपका मेन पद ये है, यानी कि चर पद जो है, एक चीज ये ध्यान में रखना है, चर और अचर। सबसे पहले मैं इस चीज को बताया कि जो अल्फाबेट होते हैं वो चर होते हैं, और जो नंबर होते हैं one two three four five six seven eight nine ten, ये सभी क्या होते हैं? अचर होते हैं। तो आपको नंबर नहीं देखना है कि ये सेवन है, ये फोर्टीन है, ये माइनस थर्टीन है, तो ये समान कहाँ से हुआ, ये नहीं देखना है। आपको देखना है कि एक्स एक्स है ना, तो ये क्या है, समान है। जैसे यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर हो गया, तो अब ये इससे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो गया है। तो अब एक्स स्क्वायर ला देखेंगे तो ये हुआ फाइव एक्स स्क्वायर और ये माइनस नाइन ये माइनस नाइन एक्स स्क्वायर, तो ये दोनों क्या हो गए आपके समान पद हो गए। क्या हो गए? समान पद हो गए, ठीक है। और ये इनके इनके लिए क्या कहलाएँगे? इनके लिए असमान पद कहलाएँगे। अब जैसे सेवन एक्स वाई है माइनस फाइव एक्स वाई है, तो देखिए एक्स वाई हो या वाई एक्स है, ये नहीं देखना है, देखना है ये है कि दोनों में सेम है कि नहीं। वाई वाई है, एक्स एक्स है, अगर वही यहाँ पर स्क्वायर हो जाता, वाई का स्क्वायर हो जाता, तब ये समान पद नहीं कहलाते, क्योंकि यहाँ पर एक्स वाई है और यहाँ पर वाई स्क्वायर में आ जा रहा है। एक्स है लेकिन वाई उसमें क्या हो जा रहा है? स्क्वायर में हो जा रहा है। लेकिन अगर स्क्वायर नहीं है तो ये और ये क्या है? समान पद है। अब यहाँ पर देखिए माइनस नाइन वाई स्क्वायर है और यहाँ पर सेवन वाई है, तो ये समान पद नहीं है, तो ये आपके असमान पद में आ जाएँगे। ये किसमें आ जाएँगे? असमान पद में आ जाएँगे। तो इस तरह से हम समान और असमान पद को क्या कर सकते हैं? क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण कर सकते हैं, ठीक है। हाँ देखो, देखिए एक चीज आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो दिया है इसको थोड़ा सा बारीकी से समझिएगा कि seven x y, seven x y दिया है और मैंने क्या कहा कि माइनस फाइव वाई एक्स, ये समान पद है। कैसे समान पद है आपको मैं दिखा रहा हूँ कि सेवन इंटू, अगर हम पद अलग अलग करते हैं एक्स वाई, ठीक है, फाइव वाई एक्स, अलग अलग पद कर दिए, वाई वाई से मिल रहा है, एक्स एक्स से मिल रहा है, मिल रहा है ना। यहाँ पर ये एक दूसरे का दम सेम है, समान है, इसलिए क्या हुआ सेवन एक्स वाई और माइनस फाइव वाई एक्स आपका कैसा पद है? समान पद है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आप लोगों को समान और असमान पद, बिल्कुल। तो इस तरह से आप समान और असमान पद को क्या कर सकते हैं? बांट सकते हैं। अब है बीजीय व्यंजकों का योग एवं व्यकलन। व्यकलन मतलब होता है घटाव, व्यकलन मतलब क्या होता है? घटाव, यानी कि बीजीय व्यंजक जो दिया है इसका हम लोग जोड़ घटाव जानेंगे। तो आते हैं सबसे पहले हम लोग एक नंबर लेते हैं एग्जाम्पल से कि अगर दिया हो seven x square minus four x plus five एवं नाइन एक्स माइनस टेन को जोड़ना है, तो हम देखिए जोड़ने के लिए क्या करेंगे, किसको जोड़ना है इसमें, इसमें किसको जोड़ना है, नाइन एक्स माइनस टेन को जोड़ना है, ठीक है।
Seven x square minus four x plus five एवं नाइन एक्स माइनस टेन जोड़ना है। इसको क्या वर्क करना है? जोड़ने का वर्क करना है। देखिएगा ध्यान से, अभी हम जो समान और असमान समझाए हैं उससे ही रिलेटेड ये चीज़ है, ध्यान से देखिएगा। जब इसका हम हल करेंगे तो seven x square minus four x plus five ये लिख देंगे। नाइन एक्स माइनस टेन, अब उसमें देखेंगे कि नाइन एक्स जो दिया है इसका समान पद इसमें कहाँ है, तो इसका समान पद यहाँ पर है फोर एक्स, तो यहीं पर लिखेंगे नाइन एक्स। ये नहीं कि अब यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे, क्यों नहीं यहाँ लिखेंगे, क्योंकि ये सेवन एक्स स्क्वायर है, इसका समान पद इसमें नहीं है। और माइनस टेन नंबर है तो इसको हम नंबर के साथ रख देंगे। अब इसको क्या करना है, जोड़ना है। इसको क्या करना है, जोड़ना है। तो चलिए हम जोड़ते हैं। प्लस फाइव में माइनस टेन को जोड़ेंगे, तो आइए यहाँ पे एक रफ वर्क करते हैं। फाइव में जोड़ते हैं कितना को, माइनस टेन को, तो five plus minus minus ten. अब यहाँ पर जो वर्क होगा घटाने का होगा माइनस फाइव, यहाँ पर आ जाएगा आपका minus five. Minus four x में नाइन एक्स को जोड़ते हैं, तो यहाँ पर देखिएगा माइनस, रफ वर्क थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, नाइन एक्स, ये माइनस प्लस दिया है तो वर्क किसका होगा, माइनस का होगा, घटाने का काम होगा। तो जब हम घटाएंगे तो देखेंगे कि साइन किसका बड़ा है। ये चीज आप लोग क्लास सेवन में पढ़ चुके हैं। तो साइन प्लस का बड़ा है तो प्लस साइन रहेगा, और नाइन एक्स में से फोर एक्स गया फाइव एक्स, तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव एक्स। और ये सेवन एक्स स्क्वायर का कोई सेम नंबर नहीं है, समान पद नहीं है, तो वो ऐसे ही उतर जाएगा सेवन एक्स स्क्वायर। तो ये हो गया आपका आंसर। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जोड़ या घटाव कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एक और एग्जाम्पल में आपका क्वेश्चन दिया है, इसको देख लीजिए। समान पद एकदम एक साथ रखना है, ये याद रखना है आप लोगों को। जोड़ घटाव करते समय समान पदों को एक साथ रखना है। हाँ, एक क्वेश्चन दिया है एग्जाम्पल में कि seven x square minus four x y plus eight y square plus five x और माइनस थ्री वाई में से घटाना है आपको minus three plus six y plus four y square और माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। ये क्या करना है देखिए, ये वाला पद नहीं दिया है उस क्वेश्चन में, ये वाला पद नहीं दिया तो वहां पर हम खाली रखे हैं, घटाना है।
क्या करना है? घटाना है। देखिए क्या घटाना था, यहाँ पर फाइव एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर क्या है? माइनस एक। एग्जाम्पल में दिया है question, example number two, seven x square minus four x y plus eight y square plus five x minus three y. देखिए ये नंबर नहीं दिया था तो हम इसको अलग कर दिए, ये दिया है, जो जो समान पद है उसके साथ रखें, घटाएंगे। तो घटाने के वर्क में हम साइन को क्या करते हैं? चेंज कर देते हैं। एक चीज़ ये याद रखिएगा, साइन को क्या करते हैं? चेंज करते हैं। जैसे कि आप घटाएंगे तो माइनस दिया है तो प्लस करेंगे, प्लस दिया है तो माइनस करेंगे, माइनस दिया तो प्लस, यहाँ पर प्लस था ना जी, प्लस साइन रहता है उसको माइनस, ये हो जाएगा plus three minus three six और माइनस सिक्स वाई, तो माइनस नाइन वाई हो जाएगा, ठीक है, प्लस फोर और plus eight twelve y square हो जाएगा। और ये प्लस फाइव एक्स इसको हम क्या करेंगे? उतार देंगे ऐसे, क्योंकि इसका वर्क माइनस यहाँ पर दे देंगे, इसका वर्क इसका समान पद नहीं है। उसके बाद से यहाँ पर है माइनस फोर एक्स वाई, ये भी उतार देंगे और यहाँ पर प्लस का साइन लगा देंगे, ठीक है, ट्वेल्व देकर यहाँ पर प्लस का साइन लगा देंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, मैंने क्या कहा कि जब यहाँ पर प्लस का साइन रहेगा तो माइनस का साइन होगा, तो सेवन एक्स स्क्वायर में से फाइव एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा? घट जाएगा, तो बच जाएगा क्या? टू एक्स स्क्वायर। इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, आपको हम इसको एक बार फिर से समझा दे रहा हूं। क्या कहा है कि seven x square minus four x y plus eight y square plus five x minus three y में से five x square minus four y square plus six y और माइनस थ्री को घटाना है। हम ये इतने इतने गैप कर कर क्यों रखे हैं, इस चीज को समझना है आप लोगों को, गैपिंग समझना है क्यों यहाँ पर गैप है, इतना गैप है, ठीक है। नंबर ये जो दिया है अचर नंबर है, यहाँ पे अचर नंबर इसमें कहीं नहीं है, इसलिए इसको हम लास्ट में कर दिए हैं। प्लस सिक्स वाई क्यों रखे हैं ये, क्योंकि इसके ठीक सामने क्या है, माइनस थ्री वाई है। समान पद के साथ हम क्या करेंगे, समान पद को रखेंगे। प्लस फाइव एक्स, क्वेश्चन में कहीं भी एक्स का पद नहीं था इसलिए नहीं रखे हैं। प्लस एट वाई स्क्वायर में से माइनस फोर वाई स्क्वायर करेंगे, क्योंकि समान पद में से समान पद को जोड़ या घटाव किया जाता है। माइनस फोर एक्स वाई, ये ऐसा पद क्वेश्चन में नहीं था, नहीं रखे हैं। सेवन एक्स स्क्वायर ऐसा पद था तो इसलिए इसके सामने समान पद हम रख दिए हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि जब घटाव का वर्क करते हैं, क्रिया करते हैं, तो साइन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो माइनस वाला प्लस में, माइनस वाला किस में बदल जाएगा, प्लस में बदल जाएगा, प्लस वाला माइनस में, माइनस प्लस में, प्लस माइनस में, तो प्लस थ्री हो जाएगा। और ये माइनस थ्री वाई में से सिक्स वाई यहाँ पर माइनस में बदल गया है तो माइनस सिक्स वाई या minus three minus nine y, और ये आपका प्लस फाइव एक्स ऐसे उतर जाएगा। एट वाई स्क्वायर प्लस में फोर वाई प्लस में हो गया तो ट्वेल्व वाई स्क्वायर हो गया, और माइनस फोर एक्स वाई ऐसे उतर जाएगा। और सेवन एक्स स्क्वायर जो दिया है उसमें से घटाएंगे फाइव एक्स स्क्वायर को तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इस तरह से ये आपका चैप्टर का जो परिचय था मैंने समझा दिया, बता दिया। अब आप लोगों को क्या करना है कि प्रश्नावली 9.1 बनाना है। जितना कोशिश हो क्वेश्चन जितना आपसे बन जाए बनाइएगा, नहीं बनेगा उसके बाद से मैं इसको बताऊंगा। पहला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से प्रत्येक के पदों का गुणांकों को पहचानिए। अभी बताएंगे गुणांक कैसे पहचान किया जाता है, ठीक है, ये बना दीजिएगा। दूसरा, निम्नलिखित बहुपदों को एक पदी, द्विपद एवं त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। कौन सा बहुपद इन तीनों श्रेणियों में से भी नहीं है? जो इसमें से तीनों श्रेणियों में से नहीं होगा उसको अलग लिख देंगे। जो एक पदी होगा टेबल बना लेंगे, तालिका। देखिए इस चीज को थोड़ा सा तालिका वाला बता दे रहा हूं, एक ध्यान देख से देख लीजिए। ऐसे बना लेंगे, यहां लिख लेंगे एक पदी, द्विपद और त्रिपद और कोई नहीं। यहां पर क्या लिख देंगे? कोई नहीं, यानी कि ना तो वो एक पदी है, ना ही द्विपदी है, ना ही त्रिपदी है। लास्ट में बोला है ना, तो ऐसे लिख लेंगे। अब देखिए जो एक पद होगा उसको इसमें लिखेंगे, जो द्विपद होगा, जैसे कि पहला दिया एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई द्विपदी में है एक दो, तो इस तरह से आपको ये कर जाना है। तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए, जोड़ना है। और उसके बाद चौथा क्वेश्चन में जोड़ और घटाव करके दिया है, क्वेश्चन समझाया है, इतना में से इतना को घटाइए, इतना में इतना जोड़िए, जो दिया है उसको आपको कर जाना। नहीं बनेगा जो भी क्वेश्चन, व्हाट्सअप नंबर जो आपका दिया गया है इस होम स्कूलिंग नंबर, उस पर आप बता दीजिएगा कि ये क्वेश्चन नहीं बना, उसको सॉल्व करके आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे हम।